एक businessman couple से एक लटकी को बाई करना चाहता है इसके बात क्या होता है यह आज की movie की story है आपके पास अगर बहुत सारे पैसे होगे तो क्या आप किसी को भी बाई कर सकते हो क्या दुनिया में सब कुछ sell के लिए होता है आज की movie में आपको explain करने वाला उसका नाम है इस movie का explanation जैसे आगे बढ़ेगा तो बहुत सारी चीज़े आपको गलत लग सका पर movie के last में मैंने बहुत सारी चीज़ों को समझाया है तो last अग इस वीडियो को ज़रू देखेगा चलिए शुरू करते हैं movie स्टार्ट होती है और हमें लेक के पास डेविड आया हुआ दिखता है डेविड हमसे कहता है कि डायाना मेरे लाइफ से चली गई है वो मेरे लाइफ से चले जाना ये मेरे लिए बहुत ही painful था मेरे body का कोई part खो देना इस तरह सी है था मुझे लगा था कि हम दोनों invisible है डायाना हमसे कहती है कि अगर आप किसी को पैर करते हो तो उसको आपको छोड़ देना चाहिए अगर ओ घूम फिर कर फिर से आउपस आपके पास आ जाए तो आपकी हो जाती है अगर नहीं आई तो फर्स प्लेस में आपकी थी ही नहीं हमें आप दिन दोनों की स्टोरी पता चलती है डायाना और डेविड दोनों बचपन से एक साथ थे डायाना और डेविड जब हाई स्कूल में थे तब इन दोनों का पैर हो गया था इनके पैरंस इने मना कर रहे थे पर भी इन दोनों ने शादी कर ली थी अब रेजन में David एक architect बन चुका है वो एक firm में job करता है और Diana एक agent है वो घर sell करती है David और Diana को एक dream house चाहिए होता है इसके लिए David उसके design पर हमेशा काम करता रहता है एक ना एक दिन एक अच्ची से lion बाय करकर वो एक घर बनाने वाले होता है डायाना डेविड के पास आती है और उससे पुछती है क्या मैंने तुम्हें कभी बताया है कि मैं तुमसे प्यार करती हूँ डेविड कहता है कि नहीं यह कहती है मैं करती हूँ डेविड पुछता है कि अभी भी डायाना कहती है कि हमेशा के लिए एक बहुत ब्यूटिफुल कबल हमें यहां दिखता है नेक सिन में हम देखते हैं कि डायना हमसे बात करी है डेविड आर्किटेक्चर है इसी वज़े से वो मुझे दुनिया को अलग तरीके से देखना सिखाता है बहुत बार मुझे तो पता ही नहीं होता कि हम देख क्या रहे है पर डेविड मुझे इस दुनिया की ब्यूटि समझाता है नेक सिन में हम देखते हैं कि डायना को एक लायन पसन आई है अभी-अभी उनका ओफेस में सेल करने के लिए आई हुई है डायना हॉस सेल करती थी पर कोई हॉस बाही नहीं कर रहा था अब बहुत सारे मंज गुजर चुके है तो इसलिए ये लैंड का पेमेंट नहीं दे पाए अब बैंक इस लैंड को सीज करने वाली है पर इसका जो इंट्रेस्ट था कि इनको घर बेच कर देना पड़ेगा ये बहुत जाता ट्रबल में होते हैं अगर इनोंने जल्दी से जल्दी इंस्टाल्मेंट पेनी की तो इनका सब कुछ जा सकता है डायना टेंशन में होती है और डेविड से पूछ रही होती है कि अब हम क्या करेंगे डेविड कहता है कि वरी मत करो मैं कुछ भी करूँगा कार चलूँगा कही भी जॉब ले लूँगा पर हम पेन्मेंट कर देंगे इंस्टॉल्मेंट देने के लिए डेविड को अपने फादर से भी पैसे लेने पड़ते हैं एक दिन जोब ये सोया होता है तो इस एक आइडे आता है डायाना और डेविड दोनों कसीनों में आ जाते हैं यहाँ पर वो पैसे जी सकते हैं यह उसका आइडे होता है डायाना कसीनों में जो शॉप्स होते हैं यह देख रही होती है डायाना इस शॉप्स में से कुछ टॉफिस चुराती है तो यह जॉन देख लेता है जॉन एक बड़ा सा बिजनेसमैन होता है यह एक बिलिनियर होता है जॉन ने देखता है और उससे देखकर वो आसता है इसके बाइद डायना अलग शॉप में जाती है वो आएक अच्छा सा ड्रेस होता है जो ट्राइ कर रही हुती है यह उपर से ही से पहन रहे हुती है तो जॉन उसके पास आता है वो कहता है कि तुम्हें अगर यह अच्छा लगता है तुम्हें इसे बाइक करना चाहिए यह तुम्हें बहुत ही सूट करता है डायना कहती है मैं इसे अफोर्ट नहीं कर सकती है जॉन कहता है कि मुझे तुम्हारे लिए बाइक करने दो मैंने तुम्हें देखा तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा है डाया ने कही थी है कि ये ड्रेस सेल के लिए होगा मैं सेल के लिए नहीं हूँ इसके बाद वो डेविड के पास आ जाती है डेविड बहुत सारे पैसे हाथ जीत रहा होता है डेविड और ये दोनों बहुत ही खुश होते है पर जॉन हमेशा इने देख रहा होता है रात में डेविड सब पैसे कैलकुलेट करता है वो कंक्लूर करता है कि सिर्फ दो घंटे अब उन्हें खेलना पड़ेगा अगर इस तरह से वो जीतते रहे तो बहुत सारे पैसे ही नहीं मिल जाएंगे इन्हें लोन के बारे में को भी वरी करनी की ज़रूद नहीं पड़ेगी डेविड को कहती है ये तुमसे बहुत पैयर करती हूँ डेविड कहता है कि मुझे पता है डायाना कहती है अगर हमारे पास पैसे भी नहीं है तो अभी मैं तुम से बहुत प्यार करती हूँ इसके बाद यह दोनों intimate हो चुके है यह में दिखता है अब अगले दिन डेविद और डायाना खेल रहे हैं यह में दिखता है यह खेलते खेलते बहुत सारे पैसे अब लूज करते थे इन्होंने अपने साथ 5000 डॉलर्स लाय होते है पर यह भी अब कम हो जाते है इन्होंने डिसाइड किया था कि इसके नीचे हो नहीं जाएंगे इन दोनों को अभी भी लग रहा होता है कि अगर इस 5000 डॉलर्स को उन्होंने पेट कर दिया तो फिर से वो पैसे जीच सकते है अभी कोईन टॉस करते है यह कोईन इनकी फेवर में नहीं होता फिर भी डिसाइड करते है कि वो कसीनों में खेलेंगे यह फिर से खेलते हैं और सब कुछ पैसे लूस करते थे है जब यहां से जा रहे होते हैं तो एक टेबल के पास बहुत सारी भीड होती है हम देखते हैं तो इस टेबल पर जॉन खेल रहा हता है डेविड भीड मेंसे एक आदमी को पूछता है तो यह कहता है कि बहुत बड़ा गेम यहाँ चल रहा है जॉन अभी अभी मिलियन डॉलर हार गया होता है जॉन जब डेविड को यहाँ देखता है तो उनसे पूछता है कि क्या डायनो को तुम मुझे दे सकते हो लग के लिए उसे वो टेबल के पास बिठाना चाता है डायना मना करी होती है पर डेविड केता है कि यह ठीक है कोई प्रॉलम नहीं है जब जॉन डायने के साथ खेलता है तो यह पत्ते खेल रहे होती है यह पत्ते भी वो हाल जाते है जॉन डायने से पुछता है क्या तुम्हें गेम पसंद नहीं है डायने के थी कि मैं गेम नहीं खेलती जॉन को लगता है कि इसे पसंद नहीं है इसलिए नहीं जीता अब जॉन उसे फिल के पास लेकर आता है जिस नंबर वो बेट लगाते हैं यह नंबर जीच जाता है इस पर इन्होंने वन मिलियन डॉलर्स की बेट लगाए होती है अब कसिनों को बहुत जादा पैसे जॉन को देने पड़ेंगे जॉन अब बहुत ही खुश होता है डायन और डेविड वहाँ से जाने लग जाते हैं तो यह उनसे बुशता है कि तुम अब कहा रुक रहे हो कहते हैं कि अब हम यहाँ से चले जाने वाले हैं जॉन कहता है कि एसा मत करो जॉन कहता है कि इतना प्रॉफिट तुमने मुझे करकर दिया है तुम यहाँ एक स्वीट में रह सकते हो तुम्हें जो भी चाहिए वो यहाँ से खरीद लो सब मेरे नाम पर डाल दो यह स्वीट देखते हैं तुने बहुत ही बसन आता है थोड़ी दिर में जॉन का एक इंपलोई उनके पास आता है जॉन ने डायना के लिए एक गिफ देया होता है यह उसे वो दे देता है जब डायना गिफ देखती है तो सप्राइस्ट होती है यह फाइथ हौजन डॉलर्स का ड्रेस होता है जो पहन रही थी जो जॉन को अच्छा लगा था रात में पार्टी के लिए जॉन के पास देविड और डायना आते है डेविड डायना और जॉन बहुत सारी बात चीत करते है रात में जॉन और डेविड जब बात कर रहे होते है तो जॉन डेविड से बुचता है पास सालों में अपने आपको तुम कहा देखना चाहते हो डेविड जोक करते हो और कहते है कि अगर मैं मिलिनियर बन गया तो मुझे कोई प्रावलम नहीं होगी जॉन कहते है कि पैसा सब कुछ नहीं होता अगर पैसों को तुम असाइड में रखो यानि कि तुमारे पास बहुत सारे पैसे है तो तुम क्या करना चाहते हो डेविड कहते है कि तुमारे पास इतने पैसे है क्या तुम सैडिसफाइड नहीं हो जॉन कहते है कि कौन सैडिसफाइड होता है डायना केती कि मैं satisfied हूँ जॉन फिर कहता है कि तुम दोनों बहुत ही lucky हो मेरे पास तुम्हारे ज़सा satisfaction नहीं है मेरे पास पैसे है एक कसिनोज है मेरे पास सब कुछ है डेवीड केता है कि लिमीट होता है कि पैसों से तुम क्या-क्या भाई कर सकते हो जॉन पुछता है कि मैं क्या नहीं बाई कर सकता डायना केती है कि तुम लोगों को बाई नहीं कर सकते रियल इमोशन्स तुम कभी बाई नहीं कर पाओगे जॉन को लगता है कि पैसों से उसे सब कुछ मिल सकता है वो डेविड से पुछता है अगर मैंने तुम्हें 1 million dollars दिये तो क्या तुम डायनों को एक रात के लिए मेरे पास भेज़ दोगे डेविड इस पर सीरता है पर कहता है कि यह नहीं हो सकता जॉन कहता है कि तुम्हें लग रहा है कि तुम्हें कोई पैसे नहीं देगा पर अगर सच सोच में तुम्हें 1 million dollars मिलके तो क्या करोगे डेविड उसे भार में जाने के लिए कहता है इसके बास जॉन कहता है कि मेरी meeting है और वहाँ से वो चला जाता है रात में हम देखते हैं कि डेविड और डायना इन दोनों को नीन नहीं आ रही होती जॉन ने उन्हें जो proposal लिया है इस पर हो सोच रहे होते हैं ये दोनों एक दूसरे से खेह रहे होते हैं कि इनने नहीं करना चाहिए पर इन दोनों को अंदर से लग रहा होता है कि ये बहुत ये अच्छी deal है डायना कहती है कि हम दोनों ने एक दूसरे से शादी किया है पर इसके पहले भी हम किसी और के साथ थे मैं अगर उसके साथ गई तो ये भी उसी तरह से होगा डेविड को लगता है कि जैसे टाइम गुजरता जाएगा यसे वो चीज़ को भूल जा सकते है अब है decide करते है कि ये deal वो लेने वाले है डेविड अपने friend जो एक lawyer होता है इसको call करता है इसका friend जो है ये वी एक कमी नाई है तो जब deal के बारे में सुनता है तो वो कहता है ये तुम क्या कर रहे हो कम से कम तुमें 2 million dollars मिलने चाहिए इसके बाद हमें एक deal workout होई दिखती है lawyer सब कागजा तो एकरा बनाते है और John इस पर sign भी कर देता है इसके बाद शाम में डेविड डायानो को John के पास छोड़ कर वहाँ से चला जाता है डेविड अपने friend के साथ hotel में बैठा हुआ होता है पर ये जो सब बात कर रहे है इसमें डेविड का थोड़ा भी mood नहीं होता ये बहुत जादा disturb हो चुका होता है इसे लगता है कि ये बहुत ही घटिया डिल थी इसे नहीं करने चाहिए थी इसे पच्टा होता है ये भागते भागते John के room तक जाता है पर अब Diana और John यहाँ से हिलिकॉप्टर में निकल चुके है डेविड पागलो की तरफ पूरे कसीनों में घूमता है उसे क्या करना चाहिए ये कुछ भी समझ में नहीं आता John Diana को उसके एक private yard पर ले कर जाता है यहाँ पर उसे एक special dress हो देता है डायना जब जॉन के पास deck पर आती है तो जॉन सब lights वेकरा burn कर देता है उसे वो stars दिखाना चाहता है डायना कहती है कि ये जो stars है इन्हें तुम burn नहीं कर सकते यानि कि वो सब कुछ चीज़े control कर सकता है और बहुत सारी चीज़े इसके हाथ में नहीं है जॉन फिर डायना से कहता है अगर तुम मेरे पास होती तो मैं कभी भी deal नहीं करता किसी भी चीज़ के लिए मैं तुम्हें छोड़ता नहीं डायना कहती है कि तुम डेविड को जज नहीं कर सकते ये deal तुम नहीं offer की थी जॉन कहता है कि तुम मुझे बहुत ही पसंद हो इसलिए मैंने सब किया था इसके बाद हमें दिखता है कि ये दोनों intimate हो जाते है सुबा फिर डेविड के पास फिर से डायना आती है ये एक दूसरे को हग करते है अब ये घर आ जाते है अब next scene में हम लिखता है कि डेविड और डायना बैंक के पास आ चुके है वहागा जो imply है अब इन्हें कहे रहा है कि उनको जो land buy करनी थी वो बैंक ने sell कर दी है ये अपने payment के लिए late हो चुके थे इसलिए land sell हो चुकी है ये बहुत ही चीड गए होते है पर इस पर वो कुछ कर भी नहीं सकते है जो सब इनके साथ होआ है इसके बाद डेविड बहुत ही परिशान हो जाता है वो डायने के पास एक match box देखता है इस match box पर एक cruise का नाम होता है इसे पता नहीं होता कि ये क्या है तो डायना से बोलता है ये हमें इसके बारे में बात करनी चाहिए डायना बोलती है कि अच्छा एड़ा नहीं है हमीं सब कुछ भूल जाना चाहिए वो इस match box के बारे में पूछता है तो कही थी कि याट का था डायना को बिलिवने होता कि जान उसे एक याट पर लेकर गया था डायना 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 पर चीर गई होती है कि क्यों वो उसका सामान देख रहा था डायना को और भी curiosity होती है वो डायना की पूरी पर्स चेक करने लग जाता है यहाँ पर उसे जॉन का कार्ट मिल जाता है इस वर बहुत ही चिर जाता है डायना किसी को फोन लगा रहे होती पर वो लगता ने डेविड बहाता है तो वो शक लेता है वो जॉन से बाथ करी होगी वो इस कार्ट के बारे में बुचता है और इन दोनों की यहाँ फाइट हो जाती है डायना को भी जो सब उनके साथ हो रहा है यह गलत लगता है डायना अपने फ्रेंड की मदद लेती है और उनकी प्रॉपरडी किसने बाई की थी इसका वो पता निकालती है उसे लगता है कि अगर उनके फिर से उनकी लैंड मिल गए तो सब कुछ ठीक हो जाएगा जब डायना इसके ओनर का नाम देखती है तो यह जॉन ही होता है यह बहुत ही चीट गई होती है यह जॉन के पास जाती है जॉन अपने कलिक के साथ लंच कर रहा होता है तो वहाँ वो टेबल पर बहुत ही तमाशा कर देती है वो जॉन को बहार लेकर आती है डायना जॉन से कहती है हमारी लैंड तुमने क्यों बाई की जॉन कहता है कि मुझे ओपूर्चनेटी दिखिए और यह बाई कर ली जॉन फेस से उसे ये लैंड वापस नहीं करने वाला होता जॉन उसे प्रोपोसल देता है वो कहता है कि मेरे लिए तुम काम कर सकती हो डायना के थी है भी तुम हेट करती हो जॉन बोलता है कि मुझे पता है कि तुम मुझे हेट नहीं करती है तुम विश करती हो कि तुम मुझे हेट करो पर तुम कर नहीं सकती है जब डायना घर पर आती है तो डेविड उसे पुछता है कि तुम कहा गई थी डायना पोलती है कि वो जॉन के बास गई थी डेविड पूरी बात भी नहीं सुनता और बहुत ही चीड गया होता है उसे अब डायना से बात ही करने होती है कि उस रात क्या क्या हुआ था यह बहुत ही जेलस हो गया होता है तो डायना उसे सब कुछ बता देती है डायना उसे समझाती है उस तरह जो सब हुआ इसमें कुछ भी मिनिंग नहीं था डेविड इस बात को मानता नहीं वो कहता है कि तुम हमेशा से उससे अट्रेक्टेड थी इससे तंग होकर वहाँ से निकल पड़ता है डेविड अपने लॉयर फ्रेंड के यहाँ आया होता है तो डायना वहाँ कॉल करती है वो उससे कहती है कि जो सब पैसे है वो डेविड रख सकता है उसे अब इन पैसों के कोई भी ज़रूत नहीं है डायना अब घर से निकल जाती है और अलग जगा रहने लग जाती है एक दिन वो अपने जॉब पर होती है और उसका मैनेजर वहाता है वो कहता है कि एक आदमी 10 मिलियन डॉलर्स का हाउस बाय करना चाता है डायना जब इसे दिखती है तो यह जॉब जान ही होता है वो अपने मैनेजरों को मना करी होती है इसका मैनेजर उसे कहता है कि इसकी कमिशन बहुत ही जादा है तुम्हें इसके बारे में सोचना चाहिए और अगर तुम नहीं करना चाहती तुम्हें तुम्हें फायर कर दूँगा अब डायाना को जॉन को एक घर दिखाना पड़ता है डायाना जॉन से बुछती है कि पहले तुम कहा जाना चाते हो तो यह कहता है यह तुम्हारे साथ पहरे ही जाना चाता हो डायाना इस पर कुछी बोलती नहीं और उसे घर दिखाती है John neighborhood में होता है तो बहुत बड़ा सा एक घर देखता है Diana कहते है कि sale करने कि लिए नहीं होगा John कहते है कि हर चीज sale के लिए होती है यह दोनूं फिर अंदर जाते है Diana figure out कर लेती है John को अगल का इक खर है John को ऐसे बुछता है तुमें क्या लगता है क्या कमी है इस house में डायने कहती है कि इस house में life ही नहीं है यह कहती है कि इसमें कुछ flowers, कुछ dogs, कुछ अच्छा सा furniture यह सब होगा तो इसमें जान आ जाएगी जॉन कहता है कि इस घर को तुम्हारी जरूरत है डायने इस खिलिए मना कर देती है वो खहती है कि तुम चीज़ों को collect करते हो जॉन कहता है कि सिर्फ कुछी चीज़ों को मैं इसा करता हूँ यानि को डायनों को लेकर बहुत ही serious है अब नेकसिन में हम दिखता है कि डेविड अकेला रह रह रहा है एक जगा पर जागर as a architect job भी ले ले लेता है वहाँ पर और qualified होता है फिर भी जाब हो ले लिता है डायना अपने extra time में कुछ लोगों को पढ़ाती है इसके class में जो सब लोग थे immigrants वेगरा होते है यह जब पढ़ा रही होती है तो वहाँ जॉन आ जाता है यह जॉन को कहती है class full हो चुका है जॉन पीसे से आ जाता है जॉन इन सब लोगों से बात करने लग जाता है डायना इसे रोकती है और बोश्टी है क्या तुम हमसे कुछ शेर करना चाहते हो जॉन कहते है कि मुझे तुम बहुत ही पसन हो तुम बहुत ही beautiful हो और मैं तुमारे लिए crazy हूँ यह जब बोलता है तसों लोग इसे cheer करने लग जाते है जब दोनों क्लास से बाहर आते है तो जॉन डायना से कहता है कि मुझे तुम्हे कुछ दिखाना है वो फिर से उसे घर पर लेकर आता है उसने वहार dogs वगरा पाय किये होते है डायना ने जो suggestions दिये थे यह उसने accept किये है एक room में उससे लेकर जाता है और music चलाता है जॉन अब कहता है कि जब मैं young था तो मुझे एक लड़की बहुत ही पसन आई थी मैं उसे train station पर मिला था वो भी मुझे देखती थी और मैं भी उससे देखता था पर हम दोनों एक दूसरे को देखकर सर्मा जाते थे मैं train से उत्रा और उसने मुझे बहुत ही बढ़िया smile दी थी मैं उसके पैर में पढ़ गया था मुझे लगा था कि मुझे फिर से train में घुश जाना चाहिए पर मैं लेट हो चुका था मैं पूरे एक वीक तक उसका इंतजार उस station पर करता रहा पर मुझे कभी भी वह दिखी नहीं अब 40 साल गुजर चुके है पर एक भी दिन ऐसा नहीं जाता कि मैंने उसे याद नहीं किया वो खहिता है कि मैं तुमारे साथ ऐसा नहीं होने दे सकता यानि कि उसकी उस लटकी के प्रती जो feelings थी यह feelings डायनों को देखकर भी उसे आती है वो डायना से सच मुच में बहुत प्यार करता है अब मैं दिखता है डायना और जॉन कबल बन चुके है एक दिन रेस्टोरन में खाना कानी के लिए जा रहे होते है वह डेविड भी होता है डेविड जौन से कहता है कि हम दोनों को तुम जूदा नहीं का सकते है हम दोनों इन्विजिबल है तुमने हम दोनों की लाइव बर्बात कर दी है वो birds का example देता है वो कहता है कि तुम कुखू bird की तरह हो वो अपना nest छोड़ कर दूसरे की nest में चला जाता है और वहाँ के सब अंडे गरा खराब कर देता है तुमने हमारी धुनिया उजार दी है इसके बाद हम देखते हैं एक charity event चल रहा होता है यहाँ पर animal sale हो रहे होते हैं और इसकी जो ब सब पैसे आएंगे वो animal की care के लिए ही जाएंगे डायनों को hippo बहुत ही पसन आते थे डेविड को यह चीज़ पता है चब यह auction चल रहा होता है तो डायनों को hippo पसन है इसलिए John किसी भी हालत में लेना चाता है यह जो bet होती है यह 50,000 डॉलर्स थक चली जाती है इसके बात यह खतम होने वाले होती है पर डेविड वहा जाता है इसके पास जो 1,000,000 डॉलर है इससे वो raise कर देता है अब hippo को बाय कर लेता है वो John और डायना के टेपल के पास आता है John कहता है तुम दोनों को बात करनी होगी इसलिए वो वहाँ से चला जाता है डेविड डायना से कहता है कि मुझे लगता था कि जो कपल सोते हैं फाइट करते हैं सब जगड़ा वगरा करते हैं पर इसके बाद यह भूल जाते होंगे यह मैं गलत था लोग कुछ भी भूलते नहीं है यह सिर्फ एक दूसरे को फार्ग्यू कर देते हैं हमने यह डील की थी तो मुझे लगाता कि हम यह सब भूल जाएंगे मैं जॉन से बहुत ही अफ्रेट था इसलिए मैं इस सब कर रहा था मुझे लग रहा था कि जॉन तुमारे लिए सही आत्मी है मैं तुमे कुछ भी नहीं दे सकता इससा मुझे लग रहा था अब मुझे पदा चल चुका है कि ऐसा नहीं होता उसके पास सिर्फ पैसे है जादा कुछ उसके पास नहीं है डेविड ने अपने साथ डिवोस पेपर लाय होते है उसपर उस साइन कर देता है और वहाँ से चला जाता है जब डायना और जॉन कार में होते है तो डायना जॉन से यह दिए कि हमें कुछ बात करने चाहिए जॉन कहता है कि मैं आप बहुत ही खुश हूँ वो अपने ड्राइवर से पुछता है कि क्या तुमने मुझे कभी इतना खुश देखा है तैयाम कहता है कि तुम सब लड़कियों से बेस्ट हो दायना पुस्ती कि सब लड़किया कौन ये कहते है कि मिलियन डॉलर कलब वो समझाता है कि जो डील दायना को उसने दी थी ये deal उसने बहुत सारी लड़कियों को भी दी थी ये उसे बता रहा होता है कि पूरे वर्ल्ड में बहुत सारी लड़किया ऐसी थी इसके बाद वो गाड़ी रोक देता है और डायना कहती है कि अब मुझे जाना है जान का ड्राइवर उसे पूछता है कि तुमने ऐसा क्यों किया ये जो सब वो बोल रहा था ये सब कुछ जूट था जान कहता है कि वो जितना डेविट से पैर करती थी उतना कभी भी मुझे पैर नहीं कर सकती थी जैसा हो उससे देखती है वैसा हो मुझे कभी भी नहीं देखे की इसके बाद हमें देखता है कि डेविड लेक पर होता है और डायना भी उसी लेक पर आ जाती है फिर से अपनी एक नहीं लाइफ की वह स्टार्ट करना चाती है तो डायना को डेविड ने जहाँ प्रपोस किया था उसे स्पोर्ट पर वाती है डेविड भी यही बेटा हुगा होता है यह फिर से उससे पूछती है क्या मैंने तुमें कभी बताया है कि मैं तुमसे प्यार करती हूँ डेविड कहता है कि नहीं एक दूसरे के साथ वो बिताने वाले हैं यही मूवी एंड हो जाती है अगर हम मूवी में देखे तो डायना और डेविड बहुत ही गलत थे इनकी आदतों के बारे में हम सोचे तो यह दोनों बहुत ही बड़े जुवारी थे इन्होंने डिसेट किया था यह 5000 डॉलर्स की नीचे नहीं जाएंगे फिर विए बेट करना चाते थे यही उनकी गलत आदत इन्हें भारी पड़ी जब जॉन ने इन्हें पैसे दिये तो इस पर सोचने लगे इन्हें पता था कि यह गलत है फिर भी इन्हें लगा कि यह भूल सकते है जिस तरह से इने जुवे में लगता था कि जीच सकते हैं उसी तरह से यह भी जुवा है ऐसा होने लगा था एक दूसरे के प्रदी इनकी फिलिंग्स इस चीज़ से क्या फरक पर सकता है इसके बारे में कभी भी इन्हें नहीं सोचा था जुआ खेलना जिस तरह से गलत डिसिजन था यह भी इनका गलत डिसिजन था अगर हम जॉन की बात करें तो यह बहुत ही अकिल आदमी था इसके पास पैसे थे पर इसकी लाइफ में कोई भी नहीं था जब डायना ने उससे कसीनों में कहा कि वो सेल में नहीं है तो इसका इगो हड हो गया जॉआज भी एक जुआ रही था पर यह बहुत ही बड़ा जुआ रही था इसे जो भी चीज अच्छी लगती थी यह उसे पानी ही थी इसने फिर एक गटिया डील देकर इसे पा लिया यह continuously इनके साथ games खेलता रहा कि Diana उसके अपास फिर से वापस आ जाए जॉन को भी सच्मूश में Diana से प्यार हो गया था पर इसका basic गलत था जो foundation डेविड और Diana के relationship की थी वो इस दुसरे के साथ high school से प्यार करते थे इन दोनों के relationship किसी भी हाल में तूट नहीं सकती थी movie के first में Diana ने हमसे कहा है कि अगर आप किसे से प्यार करते हो और अगर आपके साथ वो नहीं रहना चाता तो आपको इसे छोड़ देना चाहिए अगर वो फिर से आपके पास वापस आ जाए तो आपका हो जाता है और अगर नहीं आया तो आपका वो कभी था ही नहीं last में जॉन को realize हो गया कि Diana उसे उस तरह से प्यार कर ही नहीं सकती जिस तरह से Diana बिलीव करती थी उसी तरह से एक दूसरे को इन दोनों ने पार लिया है अब इनकी relationship पहले से और भी strong हो चुकी है आप अपनी relationship को इस तरह से granted नहीं ले सकते आपकी जो relationship है यह बहुत beautiful है कितने भी पैसे आपके पास आगे पर फिर भी आप इसको बेच नहीं सकते पैसे आपको खुश तो रख सकते है पर आपके पास अगर आपके चाहने वाले नहीं हो तो इसका कोई भी meaning नहीं है आपको हमेश आपने अंदर white मेसूस होती रहती है एक thoughtful message के साथ यह movie end हो जाती है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज इस वीडियो को like कर दीजेगा बहुत सारी ऐसी movies लेकर आता है तो तो प्लीज इस चैनल को subscribe कर दीजे और bell notification आइकोन दबाना में मत भूलिया हम फिर से मिलेंगे और एक नहीं movie के साथ तब तक के लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखिया